खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और एबीपी न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए।
प्रियंका गांधी congress की महासचिव लखनऊ पहुँची हुई हैं, वहाँ से वो अमेठी के लिए रवाना होंगी। पहले उन्हें अयोध्या जाना था, लेकिन फिर उनका प्रोग्राम में तब्दीली की गई। अब वो आज अमेठी पहुंचेंगी। जो बूथ के अध्यक्ष हैं उनके साथ मुलाकात करेंगी, उसके बाद रायबरेली जाएँगी और फिर वो अयोध्या जाएँगी। इस समय तस्वीरों में आप प्रियंका गांधी को देख सकते हैं, तमाम कार्यकर्ताओं के साथ मुलाकात करती हुई। पहले बोट यात्रा के तहत उन्होंने वोट मांगा था और अब congress महासचिव प्रियंका गांधी लखनऊ पहुँची हुई हैं। लखनऊ एयरपोर्ट से तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। congress के कार्यकर्ताओं में नया जोश भरने की कोशिश है प्रियंका गांधी की। लगातार उत्तर प्रदेश के दौरे कर रही हैं और विपक्षी पार्टियों के खेमे में भी उथल-पुथल बहुत है उनके इन दौरों को लेकर। लगातार बयान के जरिए उनके ऊपर हमले बोले जा रहे हैं। ये एयरपोर्ट से तस्वीरें सीधी आप देख सकते हैं। congress के कार्यकर्ताओं से मिलती हुई, congress के कार्यकर्ता वहां पहुँचे हुए हैं, उनका स्वागत करते हुए। इसके बाद वो यहाँ से अमेठी के लिए रवाना होंगी। तमाम जो बूथ के अध्यक्ष हैं उनके साथ वो मुलाकात करेंगी। लगातार उनकी बैठकों का दौर चलता रहेगा। अमेठी में जो कार्यकर्ता हैं वो संगठन को मजबूत करने की कोशिश प्रियंका गांधी की तरफ से की जा रही है उत्तर प्रदेश में। जिस तरीके से congress अपनी जमीन खो चुकी है उत्तर प्रदेश में, उसको देखते हुए प्रियंका गांधी एक नई जान फूंकने की तैयारी में है और इसीलिए शायद congress अध्यक्ष राहुल गांधी ने उनको उत्तर प्रदेश की कमान सौंपी है। हालाँकि पूर्वांचल का उनको जिम्मा दिया गया है। ज्योतिरादित्य सिंधिया पश्चिमी उत्तर प्रदेश का जिम्मा संभाल रहे हैं, लेकिन प्रियंका गांधी के दौरे लगातार जारी हैं। अमेठी यहाँ से वो रवाना होंगी और टक्कर आप देख सकते हैं, तस्वीर के जरिए भी हम आपको दिखा रहे हैं। स्मृति ईरानी और राहुल गांधी की टक्कर है और स्मृति ईरानी लगातार हमलावर है राहुल गांधी के ऊपर और वो कह रही हैं कि राहुल गांधी इसीलिए शायद दो सीटों से लड़ने का मन बना रहे हैं क्योंकि congress जो अमेठी की जनता है वो इस बार उनके साथ नहीं खड़ी हुई है। प्रियंका गांधी पहले भी अमेठी जाती रही हैं, अपने भाई के लिए प्रचार करती रही हैं, रायबरेली जाती रही हैं, लेकिन क्योंकि अब इस बार उनको पूर्वांचल का जिम्मा मिला हुआ है तो ये दौरा बहुत खास हो जाता है। तमाम कार्यकर्ताओं के साथ वो बातचीत करेंगी, जमीनी स्तर पर वो एक नई जान फूंकने की कोशिश कर रही हैं congress में।